Sir, welcome back. Question number 53 is going to be the another question, but before that I think we should, uh, just look at the concept of geared and ungeared beta जो हमने IFM वाले चैप्टर में पढ़ा था। अब हम पीछे जाएंगे, पीछे जाने के बाद IFM वाला चैप्टर ओपन करेंगे और Geared Ungeared Beta वाला जो कॉन्सेप्ट था वहाँ पे आएंगे, जहाँ पे भी हमने ये देखा था। ये रहा। <clears throat> ध्यान देना सर इस पे, ठीक है। आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि नोट्स मैं बाद में फेयर करके दूंगा, तो जो आपके पास में हाथ में आएंगे वो बेटर होंगे, अच्छे से फॉर्मेट किए हुए होंगे। यहाँ पे तो जो मैंने क्लास में पढ़ाया उस हिसाब से रहते हैं। अब Geared Ungeared Beta का हमने ये फॉर्मूला देखा था कि geared beta is equal to ungeared beta in bracket one plus debt equity ratio one minus tax, ये फॉर्मूला होता है। Ungeared Beta और Geared Beta क्या होता है, ध्यान देना। एक कंपनी है जिसमें आपने फंडिंग या कैपिटल में सिर्फ इक्विटी रेज किया है, यानी सारा का सारा पैसा इस कंपनी में इक्विटी शेयर होल्डर ने लगाया है। हालांकि सेम कंपनी है, सिमिलर नेचर की है, इस कंपनी में इक्विटी और डेट दोनों ने पैसा लगाया है। इसमें इक्विटी ने 5 करोड़ लगाया था, इसमें इक्विटी ने 3 और डेट ने 2 करोड़ लगाया। हमने क्या बोला कि अगर मान लो कंपनी लिक्विडेट होने की नौबत आ गई, बंद करने की नौबत आ गई और कंपनी के पास में सिर्फ 2 करोड़ रुपए बचा है सब कुछ सेटल करने के बाद, तो ये 2 करोड़ रुपए किन में बांटे जाएंगे? इन 5 करोड़ के शेयर्स की वैल्यू में बांटे जाएंगे। यानी हर एक रुपए की इक्विटी के लिए, हर एक रुपए की इक्विटी के लिए सिर्फ 40 पैसे वापस मिलेंगे ओनर्स को। तो 60 पैसे का नुकसान है। यहाँ पे नुकसान कितना है सर? 60 पैसे का नुकसान है, क्योंकि 5 करोड़ तो हमारे पास में बचे ही नहीं है। 5 करोड़ वालों को 2 करोड़ देना है तो कैसे बांटोगे? ऐसे ही बांटोगे। यहाँ पे हर एक रुपए वाले को 60 पैसे का नुकसान होगा, ठीक है। लेकिन अगर Geared कंपनी है, इस कंपनी को Ungeared बोलते हैं। अगर Geared है कंपनी, इसका मतलब उसकी कैपिटल में डेट है, उसने बाहर से भी पैसा उठाया है। अब अगर कंपनी की सेम सिचुएशन और 2 ही करोड़ रुपए बचा है कंपनी के पास में, तो पहली प्रायोरिटी बाहर वालों को दी जाती है और 2 करोड़ लाइबिलिटी है, 2 करोड़ हमारे पास में, इनको देके हम ख़त्म करेंगे। हमारे लिए कितना बचा सर? इक्विटी वालों के लिए बचा तो 0, यानी कि पूरा का पूरा एक रुपया, एक रुपये का नुकसान, 100% नुकसान। तो लॉस इक्विटी वालों को Geared वाले केस में ज़्यादा हो सकता है। Geared वाली कंपनी में लॉस होने के चांसेस ज़्यादा है एज कंपेयर टू Ungeared। जहां पे लॉस ज़्यादा उसका रिस्क ज़्यादा, तो Geared का रिस्क हमेशा Ungeared से ज़्यादा ही होता है। Geared का रिस्क Ungeared से हमेशा ज़्यादा ही होता है। मैं बताता हूँ, ध्यान देना। ये तो Ungeared हो गया, Ungeared मल्टीप्लाइड बाय 1 तो हो ही रहा है, यानी नीचे नहीं आ सकती वैल्यू।
इस Ungeared से वैल्यू नीचे नहीं आ सकती, तो 1 में प्लस ज़रूर हो सकता है, यानी कि Ungeared की वैल्यू ये बढ़ ज़रूर सकती है, कम नहीं हो सकती। ये फॉर्मूले से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए कि 1 तो मिनिमम है ही, एक से तो ये मल्टीप्लाई होगा ही होगा, उतना तो कम से कम होगा ही होगा, उसके ऊपर कुछ आ सकता है यहाँ पे। तो ये था Geared और Ungeared का कॉन्सेप्ट, ठीक है। और तो बाकी अच्छा चाहिए, मैंने डेरिवेशन बताया था कि कैसे हमने डिराइव किया था, अब आपको ये चीज़ याद रहनी चाहिए। बाकी हम आते हैं वापस हमारे क्वेश्चन पे। अब ध्यान देना क्वेश्चन नंबर 53। सर एक्स वाई जेड एक लार्ज बिजनेस, बिजनेस हाउस है, is planning to acquire A B C another business entity in similar line of business. X Y Z has expressed its interest in making a bid for A B C. X Y Z ने अपना इंटरेस्ट दिखाया कि वो ए बी सी को खरीदना चाहता है। एक्स वाई जेड एक्सपेक्ट करता है कि आफ्टर एक्विजिशन उनकी एनुअल अर्निंग 10% से बढ़ेगी, will increase by 10%. Following information, ignoring any potential synergistic benefit arising out of the possible acquisitions are available. All and all पूरे स्टेटमेंट का मतलब है एक्स वाई जेड की कंपनी ए बी सी को खरीदना चाहता है। अब आपको कुछ डिटेल दी हुई है, ठीक है। <clears throat> पेड अप कैपिटल आपको दोनों कंपनी का दिया हुआ है, फेस वैल्यू आपको दी हुई है 10 रुपये की। अगर आप पेड अप कैपिटल को 10 रुपये से डिवाइड करोगे तो आपको नंबर ऑफ शेयर पता चल जाएँगे 102.5 और 10.60। एम आई राइट? 10 से डिवाइड कर दिया। करंट शेयर की प्राइसेस आपको पता चल गई। जैसे ही नंबर ऑफ शेयर को करंट शेयर की प्राइसेस से मल्टीप्लाई करोगे आपको मार्केट वैल्यू मत पता चल जाएगी, ठीक है। मार्केट वैल्यू, मार्केट वैल्यू दोनों कंपनी की। अब आप डेट इक्विटी रेशियो अगर आप देखोगे तो debt equity at market values ratios दिए हुए हैं, market values one is to two, one is to three, one is to four. Equity beta सिर्फ आपको इसका दिया हुआ, और ये क्या है, ये तीसरी कंपनी है, प्रॉक्सी एंटिटी। प्रॉक्सी का मतलब है एबीसी और एक्सवाईजेड जैसी ही सेम कंपनी मार्केट में जो अवेलेबल है, सेम लाइन ऑफ बिजनेस में उसका डेटा दिया है। तो उसका सिर्फ दो ही चीज़ें दी हुई है, डेट इक्विटी रेशियो और इक्विटी का बीटा। ये जो बीटा आपको दिया हुआ है ये सिंपल बीटा नहीं है, ये Geared Beta है, ठीक है। और ध्यान देना ये Geared Beta है, कहाँ से पता चला, क्योंकि कंपनी में ऊपर में देखोगे तो डेट है, दिख रहा ना, डेट है कंपनी में। इसका भी यहाँ पे बीटा निकालोगे तो Geared ही निकलेगा, इसका भी निकालोगे तो Geared ही निकलेगा। क्यों सर? क्योंकि कंपनी में डेट है, ठीक है। Assume beta of the debt to be zero, debt का बीटा जीरो मानो और कॉर्पोरेट टैक्स रेट 30% मानो, और ये बताओ कि बीटा कितना होगा।
कंबाइंड एंटिटी का। वो आपको इक्विटी का बीटा नहीं मांग रहे, ये वाला बीटा नहीं मांग रहे, ये वाला बीटा भी नहीं मांग रहे, दोनों का मर्जर होने के बाद का बीटा बताओ। कंबाइंड बीटा, कंबाइंड को मार्किंग करके ऊपर लिखो portfolio beta. Actually what they are asking you is simply portfolio beta, कि सर दोनों को मर्ज कर दिया तो बीटा कितना होगा। और सिंपल है, पोर्टफोलियो बीटा आप कैसे निकालते थे? Summation of weight I beta I. तो आपको यही निकालना है, आपको एक्स वाई जेड का बीटा निकालना पड़ेगा, ए बी सी का बीटा निकालना पड़ेगा, एक्स वाई जेड का वेट निकालना पड़ेगा, ए बी सी का वेट निकालना पड़ेगा। वेट निकालने के लिए सबसे बेस्ट मेथड है market value basis. Paid up capital can not be the basis, market value is the most appropriate basis, और आपकी कहानी सिंपल हो जाएगी। अब ध्यान देना, प्रॉक्सी कंपनी है मतलब सेम लाइन ऑफ बिजनेस है, तो 1.1 इधर भी लिख सकता था मैं। ध्यान देना, अब मैं थोड़ा सा पेंसिल चेंज करता हूँ। ये 1.1 मैं डायरेक्ट यहाँ पे और यहाँ पे लिख सकता था, लेकिन नहीं लिख पा रहा हूँ। क्यों पता है? लिख सकता था क्योंकि सेम बिजनेस दूसरी कंपनी कर रही है, तो उनका रिस्क मेरा रिस्क, उनका रिस्क मेरा रिस्क। लेकिन सिर्फ एक चीज का फर्क पड़ गया। अगर आप देखोगे तो उनके हर 4 रुपए के इक्विटी के बदले में सिर्फ 1 रुपए का डेट उठाया गया है। यहाँ पे 3 रुपए के बदले 1 रुपए का डेट है, यहाँ पे 2 रुपए के इक्विटी के बदले 1 रुपए का डेट है। अगर आप डेट का परसेंटेज देखोगे तो यहाँ 25% है, यहाँ 33.33% है और यहाँ 50% का डेट है एज कंपेयर टू इक्विटी। ध्यान देना, टोटल नहीं, एज कंपेयर टू इक्विटी। या फिर अगर आपको टोटल निकालना है तो बहुत सिंपल, कंपनी में 1 रुपये टोटल 5 में कितने होते हैं सर? यहाँ 20% का टोटल डेट है, यहाँ 25% का टोटल डेट है और यहाँ 33.33% का टोटल डेट है। वन बाई थ्री कर दो तो आप देख रहे हो डेट बढ़ता जा रहा है। ऑब्वियस सी बात है, डेट बढ़ता जाएगा तो रिस्क ऑफ लॉस भी बढ़ता जाएगा और रिस्क बढ़ता जाएगा तो बीटा भी बढ़ता हुआ दिखना चाहिए। यहाँ 1.1 है, उससे ज़्यादा यहाँ आना चाहिए एबीसी में और उससे भी ज़्यादा एक्स वाई जेड में आना चाहिए। तो क्या मैं 1.1 इन दोनों में यूज़ कर सकता हूँ? नहीं कर सकता, क्योंकि डेट का यूज़ अलग-अलग है। डेट का यूज़ अलग-अलग है तो रिस्क भी अलग-अलग होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे सर? बहुत सिंपल, जो प्रॉक्सी एंटिटी का Geared Beta है <clears throat> उसमें से डेट का रिस्क हटा देंगे और उसे कन्वर्ट कर देंगे Ungeared Beta में। ध्यान देना, Geared को Ungeared कर दिया। अब आप इसमें वन इस टू थ्री का रिस्क डाल दो, वन इस टू टू का रिस्क डाल दो और Geared में कन्वर्ट कर लो वापस। बढ़िया ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन नंबर 53।
हम क्या करेंगे देखना, Geared Beta लेंगे प्रॉक्सी का, उसको कन्वर्ट करेंगे सर Ungeared Beta में, ठीक है, और उसके बाद सेम Ungeared Beta को इस्तेमाल करेंगे Geared Beta निकालने के लिए और Geared Beta निकालने के लिए। ये निकालेंगे हम एबीसी का, ये निकालेंगे हम एक्स वाई जेड का। इसका मतलब क्या होता है कि जो भी 1.1 का Geared Beta दिया है उसमें से हम रिमूव करेंगे डेट का रिस्क। वन इज टू फोर का रेशो हटा दोगे और यहाँ पे आप ऐड करोगे ए बी सी कहाँ है, वन इज टू थ्री का रेशो, और यहाँ ऐड करोगे वन इज टू टू का ratio. This is what we are going to do. दोनों बीटा एक बार का आ गया, ध्यान देना, दोनों बीटा अगर एक बार का आ गया तो beta of the combined entity will not be that big risk. Summation, ध्यान देना, summation of weight I beta I, बस दोनों कंपनी का वेट लो, दोनों कंपनी का बीटा लो और आपका कहानी सिंपल। तो स्टेप बाय स्टेप हमें पहले बीटा निकालना है दोनों का, फिर वेट निकालना है दोनों का, फिर कंबाइंड एंटिटी निकालनी है, ठीक है। तो सबसे पहले चीज़ <clears throat> यहाँ पे लिखेंगे ungeared beta. So geared beta is equal to ungeared beta in bracket 1 plus debt equity ratio 1 minus tax. Geared beta कितना है सर? 1.1 है, ठीक है, और उस कंपनी का डेट इक्विटी रेशियो है one is to four, one minus point three zero, तो यह आएगा 1.1 is equal to ungeared beta into 1.175। So ungeared beta is equal to one point zero nine point nine three seven nine three six two. देख रहे हो आप, Geared से Ungeared कभी भी कम होता है क्योंकि उसमें रिस्क कम होता है। पूरा इक्विटी फाइनेंस्ड अगर कंपनी होती, पूरी इक्विटी फाइनेंस्ड कंपनी होती तो उसका बीटा होता इतना, ठीक है। अब इस एक बीटा को यूज करके दो जगह पे हम Geared निकालेंगे। ये point nine three six two ये वाली वैल्यू है, हमने क्या कर दिया, 1.1 में से वन इज टू फोर का रेशो हटा दिया और point nine three six two आ गया। अब ये यहाँ पे कन्वर्ट होगा, वापस सेम फॉर्मूला यूज़ करेंगे sir. Beta geared is equal to beta ungeared in bracket 1 plus debt equity ratio 1 minus tax. यहाँ पे मैं लिखूंगा beta of A B C is equal to ungeared beta है point nine three six two, A B C का डेट इक्विटी रेशियो है one is to three, one minus point three zero और beta of X Y Z point nine three six two, one plus X Y Z का डेट इक्विटी रेशियो है one is to two, one minus point three zero, one point one five four six, one point two six three nine. ये आपके आंसर आ गए one point one five four six, one point two six three nine. आपको मैं यहाँ पे भी लिख के दिखाता हूँ, आपको अब समझ में आएगा। ये फालतू की चीज़ें हटा देता हूँ। One point one five four six, one point two six three nine. देखा, अगर आप नोटिस करोगे तो जैसे जैसे डेट का प्रोपोर्शन बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे बीटा भी बढ़ता जा रहा है, क्योंकि रिस्क बढ़ता जा रहा है। ठीक है सर, अब हमारे ये दो बीटा आ गए, दो बीटा तो आ गए। अब हमें वेट निकालना ज़रूरी है, तो अब सी वाला पार्ट देखो। <coughs> सबसे पहले तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ शेयर कैपिटल। दोनों का शेयर कैपिटल हमको दिया हुआ है one zero two five and one zero six, X Y Z A B C. फिर फेस वैल्यू दस दस, One zero two point five zero और ten point six, these are called as number of shares. Market price आपको क्वेश्चन में दी हुई है, ध्यान देना 129, आप देख रहे हो मार्केट प्राइस है एक शेयर की 129.60 और इसकी है 55। तो क्या लगता है आपको क्या आएगा जब मैं मल्टीप्लाई करूँगा? That is called as market value. 13284, 583 आ गई मार्केट वैल्यू। अब टोटल कर लो, टोटल है sir 13867 combined market value. <clears throat> Percentage या फिर आप बोलो वेट, दोनों का वेट देख लो, यहाँ पे पता चल जाएगा परसेंटेज में कि 13284 डिवाइडेड बाय 13867 टोटल में एक्स वाई जेड का वेट कितना है सर? 0.9580, 0.0420, टोटल 1 आ गया वेट। क्या चाहिए सर आपको पोर्टफोलियो बीटा निकालने के लिए? पोर्टफोलियो के अंदर दो चीज़ें हैं, एक्स वाई जेड और ए बी सी, दोनों का बीटा पता चल गया, दोनों का वेट पता चल गया। Final answer beta of combined entity, weight I beta I, weight of क्या है X Y Z, beta of X Y Z, weight of A B C, beta of A B C, point nine five eight zero into X Y Z one point two six three nine, point zero four two into one point one five four six. ये तो आपने बहुत कैलकुलेशन ऐसा पोर्टफोलियो वाले चैप्टर में करा, वेटेड एवरेज बीटा। चलो सर <clears throat> that's 1.2108 plus 0.0485।
वन पॉइंट टू सिक्स कर लो, दो डिजिट में अगर रोकना है तो, क्योंकि इंस्टीट्यूट ने भी किया ही है तो मैं झूठ नहीं बोलूँगा, तो यहाँ पे मैं अपने आप को ही रोक लेता हूँ। वन पॉइंट टू वन और one point zero, one point two one और पॉइंट ज़ीरो फाइव। तो पोर्टफोलियो बीटा ये आपका ऐसा आ गया। पोर्टफोलियो बोलो, combined entity is the proper word. बताओ समझ आया क्या आपको पूरा का पूरा? ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था सर, बहुत आसान था। बस आपको Geared Ungeared का कॉन्सेप्ट समझना चाहिए, बाकी तो सिर्फ एक ही कॉन्सेप्ट था, weighted average beta. Combined entity का बोला, यानी कि उस कंबाइंड एंटिटी में दो थी, X Y Z A B C, दोनों का बीटा निकालना था, दोनों का वेट निकालना था। वेट निकालने के लिए हमारे पास में और कोई चारा ही नहीं था। हमने, हमने किस पे वेट निकाला सर? हमने निकाला मार्केट वैल्यू पे, और क्लियर क्लियर दिख रहा था। पेड अप कैपिटल को फेस वैल्यू से डिवाइड करोगे नंबर ऑफ शेयर आएगा, उसको करंट प्राइस से मल्टीप्लाई करोगे तो मार्केट वैल्यू आएगी, उसके बेसिस पे प्राइस निकल सकती है। ठीक है, चलो सर आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे भी देख लो, यहाँ पे one point two six four, one point one five five और ये वन पॉइंट टू सिक्स का आखिरी आंसर। चलो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर पे। अच्छा है क्वेश्चन। एबीसी एक लार्ज बिजनेस हाउस है जो प्लान कर रहा है कि अपनी होली ओन ओन्ड सब्सिडरी केएलएम को वो बेच देगा। तीन कंपनीज है इसके अंदर में, एक खरीदने वाला, एक कंपनी जिस जो बेचना चाहता है अपनी तीसरी दूसरी कंपनी को, खुद नहीं बिक रहा, एबीसी खुद नहीं बिक रहा, अपनी होली ओन्ड सब्सिडरी केएलएम हंड्रेड परसेंट ओन्ड है, उसको बेचना चाहता है। अच्छा, another large business entity X Y Z ने इंटरेस्ट दिखाया कि वो खरीदने रेडी है, तो टारगेट तो ये हो गया केएलएम और एक्स वाई जेड है एक्वायरर, तो ये दो मेन कंपनीज है जो मैटर करती है। आगे एक्स वाई जेड एक्सपेक्ट करता है, यहाँ से अगर हम देखें एक्स वाई जेड एक्सपेक्ट करता है that after the acquisition annual earning K L M की दस परसेंट से इंक्रीज होगी। ये वाली सेम लाइन पिछले क्वेश्चन में भी थी, बट वहाँ पे उसका कोई इस्तेमाल नहीं था, ज़रूरी ही नहीं थी वो चीज़ वहाँ पे, पता नहीं बस कॉपी पेस्ट करके कुछ और क्वेश्चन पूछना था तो उन्होंने पूछा। Following information ignoring potential synergistic benefit, कोई भी सिनर्जिस्टिक बेनिफिट इग्नोर करे बगैर, मतलब करने के बाद आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है। Profit after tax for K L M for the financial year has just ended is estimated to be ten crore. तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आपका दस करोड़ होगा, जस्ट एंडेड काम आएगा आपके।
यानी वो ज़ीरो टाइम का है। KLM का after tax profit has an increasing trend of 7% each year and the same is expected to continue. Growth rate 7% और ये सिनर्जी है सर, सिनर्जी बेनिफिट है ये। 10% जो इंक्रीज होगा ना वो सिनर्जी ऊपर ही आ गई, इसलिए नीचे इग्नोर करा। Estimated post tax market return 10%, risk free return 4%, tax का रेट 30%। बस ये तीन चार चीज़ें दी हुई है आपको। सीधा सीधा अगर मैं लिखने जाऊँ तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 10 करोड़ का, ग्रोथ 7% की, आर एम 10%, आर एफ 4%, टैक्स 30%। बस ये इतना दी-, दिया हुआ है। आगे आपको नीचे कुछ और इन्फॉर्मेशन दी है, ध्यान देना। X Y Z A B C के नंबर ऑफ शेयर्स दिए हैं 100 लाख और 80 लाख, करंट शेयर प्राइस दी है, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो मार्केट वैल्यू आती है, ठीक है। डिविडेंड पे आउट, पे आउट ये अर्निंग्स पे लगता है। उसके बाद डेट इक्विटी रेशियो देखो one is to two, one is to three, one is to four, same ratio है। पी रेशियो दिया हुआ है और इक्विटी बीटा भी तीनों का दिया हुआ है, ठीक है। <clears throat> जो तीसरा पार्ट आपको दिया है वो है proxy entity for KLM। जो टारगेट कंपनी है जिसे एक्स वाई जेड खरीदना चाहता है, एक्स वाई जेड एक्वायरर है, KLM को एक्स वाई जेड खरीदना चाहता है, KLM की कोई डिटेल नहीं दी हुई है। KLM के प्रॉक्सी, KLM जैसी ही दूसरी कंपनी है कोई और, उसकी आपको डिटेल दी हुई है यहाँ पे, ठीक है। आगे अज्यूम करो gearing level of KLM to be the same as of ABC, तो KLM का गेयरिंग लेवल यानी कि ये रहा। आप ये मान के चलो कि KLM भी अगर यहाँ दिया होता तो उसका भी डेट इक्विटी रेशियो 1:3 होता, ठीक है। अब हमें कौन सी कंपनी खरीदनी है? KLM खरीदनी है, प्रॉक्सी नहीं खरीदनी। तो अज्यूम करो कि गेयरिंग लेवल KLM का सेम है जो कि ABC का है और डेट का बीटा 0 है। You are required to calculate the cost of equity of KLM based on the data available for the proxy entity. Valuation हम बाद में देखेंगे, पहले इस पे आ जाओ। अब अगर कॉस्ट ऑफ इक्विटी KLM की निकालनी है, ध्यान देना मेरी बात पे, X Y Z A B C K L M. हम किसे खरीदना चाहते हैं? के एल एम को। हमें चाहिए इसकी कॉस्ट ऑफ इक्विटी। अगर हमें इसकी कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालनी है सी ए पी एम से, हम निकालेंगे। कॉस्ट ऑफ इक्विटी आपको किससे निकालनी पड़ेगी? सी ए पी एम से। R F plus beta of K L M in bracket R M minus R F. आपको सब कुछ दिया है, आपको के एल एम का बीटा नहीं दिया हुआ है। कहाँ है के एल एम का बीटा? है ये रही, ये, ये रही वो जगह, दिख रहा है के एल एम का बीटा कहीं पे? सर के एल एम का बीटा नहीं दिया है। अब दूसरा पॉइंट, लेकिन के एल एम जैसी कंपनी का बीटा दिया हुआ है तो वो हम इस्तेमाल कर सकते हैं, राइट, बिल्कुल सही, हम इस्तेमाल कर सकते हैं। 1.1 मैं यहाँ पे ले सकता हूँ, लेकिन रुको, मैं ले सकता था अगर के एल एम का भी debt equity ratio one is to four होता, जो कि है मेरी प्रॉक्सी का, दोनों में रिस्क सेम रहेगा तो मैं बीटा सेम ले पाऊंगा ना। भले ही सब कुछ सेम है लेकिन डेट इक्विटी रेशियो अलग-अलग होने की वजह से मैं 1.1 इस्तेमाल नहीं कर सकता, अदरवाइज मैं यूज़ कर लेता। तो आगे अगर कहीं क्वेश्चन आए आपको एग्जाम में तो आप ये बात का ध्यान रखना, डेट इक्विटी रेशियो सेम है तो आप उसका बीटा इस पे लगा सकते हो, अदरवाइज आपको क्या करना पड़ेगा कि इसमें से one point four, one is to four हटा के one is to three add करना पड़ेगा। हटा दोगे और हटाने के बाद one is to three add करना पड़ेगा। सो Geared से अनगियर्ड, अनगियर्ड से Geared, और फिर वो लगा सकते हो बीटा आप, ठीक है। <clears throat> सो के एल एम का बीटा यानी कि हमें Geared के एल एम का बीटा चाहिए, Geared के लिए हमें अनगियर्ड रेशियो चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे अभी, प्रॉक्सी के Geared से, और ये अनगियर्ड कहाँ से आएगा ये भी मैं बता देता हूँ, वो आएगा Geared Beta ऑफ प्रॉक्सी, या फिर मैं इधर ले लेता हूँ। तो प्रॉक्सी के Geared से अनगियर्ड निकालो, फिर अपना Geared निकालो के एल एम का, और फिर वो लगाओ सी ए पी एम में। तो यहाँ पे होगा ये कि वन इस टू फोर का जो रिस्क है वो हट जाएगा और वन इस टू थ्री का रिस्क ऐड होगा <clears throat> इसमें, और फिर वो वहाँ पे लगेगा। तो ये पूरी प्रोसेस मैं कंप्लीट करता हूँ, ध्यान देना। पहला, Geared beta is equal to ungeared beta in bracket 1 plus debt equity ratio 1 minus tax.
Geared beta 1.1 दिया हुआ है, Ungeared हमें निकालना है, 1 plus debt equity <clears throat> one is to four है। वन इज टू फोर किसका है सर? अरे जिसका Geared ले रहे हो ना यहाँ पे, उसी का डेट इक्विटी रेशियो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि वन इज टू फोर है प्रॉक्सी का डेट इक्विटी रेशियो, और टैक्स का रेट कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में, 30%। तो 1.1 is equal to ungeared beta into 1.175, तो Ungeared Beta आ जाएगा 0.9362। आ गया ये Ungeared Beta. इसका मतलब हमने क्या क्या कर लिया, ध्यान देना। हमने <clears throat> 1.1 से ये 1.1 को हमने कन्वर्ट कर दिया Ungeared में 0.9362। तो हमने बेसिकली 1.1 में से ये वाला डेट का रिस्क हटा के ला लिया। अब इसमें ये वाला डेट का रिस्क ऐड करके वापस ला लो अपना Geared Beta. अपना डेट इक्विटी रेशियो है सर वन इज टू थ्री, तो हमारा डेट ज़्यादा है एक्चुअली इक्विटी के मामले में, 25% है, उनका 50 था और 20 था, तो हमारा रिस्क भी ज़्यादा आएगा 1.1546 आ गया। अब ये ले लो यहाँ पे 1.1546। अब इस Geared Beta के मदद से आप कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकाल सकते हो। That is going to be the second part of this question, मतलब फर्स्ट पार्ट लेकिन बी में cost of equity is equal to risk free rate plus beta in bracket market rate minus risk free rate. दस और चार, सो चार परसेंट रिस्क फ्री हो गया, Geared Beta हो गया one point one five four six, दस माइनस चार, सो ये हो गया ten point nine three percent cost of equity. आपका पहला आंसर आया समझ में। पूरी प्रोसेस यहाँ पे मैंने समझाई आपको कि क्या होना है। X Y Z K L M को खरीदना चाहता है, उसकी कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालने की ये प्रोसेस हो गई, यही प्रोसेस हमने यहाँ पे फॉलो करी। अब ये हटा देता हूँ, अब लिखता हूँ बी सेकंड पार्ट का आंसर। अब सेकंड पार्ट पढ़ेंगे भी सही ना हम, ध्यान देना। <clears throat> सेकंड पार्ट पे ध्यान दो, बी क्या बोलता है। अब आपको क्या निकालना है sir, range of values for K L M. K L M को हम एक्वायर करना चाहते हैं तो उसका वैल्यूएशन करना पड़ेगा ना, उसे खरीदना है तो कितने में खरीदना। तो you will have to calculate the range of values for K L M both before and after any potential synergistic benefit to X Y Z of the acquisition. Synergy के बेनिफिट के पहले और सिनर्जी के बेनिफिट के बाद आपको पता करना है कि वैल्यू क्या होगी। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ऐसी है सर कि रेंज निकालने बोला है। अब आपने कॉर्पोरेट वैल्यूएशन में एक ऐसा क्वेश्चन देखा था जहाँ पे हमने रेंज निकाली थी। रेंज निकालने के लिए दो बेसिस होना चाहिए ना। रेंज का मतलब होता है कि कम से कम कितना, ज़्यादा से ज़्यादा कितना। तो दो अलग-अलग बेसिस पे हम वैल्यूएशन करेंगे। अब ध्यान दो, उसके लिए आपको लगेगा बेसिस। दो बेसिस तो हो ना, तभी तो रेंज बन पाएगी। सबसे पहला बेसिस क्या होगा सर? डिविडेंड ग्रोथ मॉडल। दूसरा बेसिस होगा पी मल्टीपल अप्रोच। मैं बताता हूं कैसे। <clears throat> इसके अलावा एक बेसिस आप बोल सकते हो कि देखो करंट शेयर प्राइस और नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई कर लो तो मार्केट वैल्यू आ जाएगी। लेकिन किसकी मार्केट वैल्यू आएगी? एक्स वाई जेड और ए बी सी की मार्केट वैल्यू आएगी। ए बी सी तो हम खरीद ही नहीं रहे, हम ए बी सी खरीद रहे हैं क्या? नहीं, हम एक्स वाई जेड खरीद, X Y Z K L M को खरीद रहे हैं। Getting it? तो के एल एम का नंबर ऑफ शेयर कितना नहीं पता, शेयर प्राइस कितना नहीं पता, तो ये बेसिस नहीं हो गया। डिविडेंड पे आउट देखो दिया हुआ है, प्रॉक्सी का भले ही दिया हुआ है लेकिन दिया हुआ तो है। क्वेश्चन यह उठता है कि के एल एम के प्रॉक्सी का डिविडेंड पे आउट यूज करना या एक्स वाई जेड का डिविडेंड पे आउट यूज करना, <clears throat> दोनों अलग-अलग चीज़ है और दोनों सही है। चलो पहले तो मैं बेसिस क्लियर कर देता हूँ कि dividend pay out can be one of the basis. आपको डिविडेंड पे आउट रेशियो दिया हुआ है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी अभी अभी आपने निकाला, ग्रोथ रेट यहाँ पे दी हुई सात परसेंट, तो पॉसिबिलिटी तो है आगे। उसके बाद ये छोड़ दो, पी रेशियो वाला भी पॉसिबल है कि अर्निंग्स आपको यहाँ पे दी हुई है ना दस करोड़ वगैरह समथिंग, उसको अगर आप पी रेशियो से मल्टीप्लाई कर दोगे प्रॉक्सी के बारह जो आ रहा है, तो you can calculate the value of K L M. The question is K L M की वैल्यू प्रॉक्सी के बेसिस पे निकालना है या एक्वायरर की वैल्यू के बेसिस पे निकालना है? क्योंकि एक्स वाई जेड एक्वायर करेगा, खुद के पास ला लेगा, तो बाद में डिविडेंड भी तो कम देगा ना वो, वो क्यों फॉलो करेगा किसी और की पॉलिसी? पी रेशियो भी बदल जाएगा, ठीक है। प्रॉक्सी के हिसाब से बिफोर मर्जर निकालना है तो प्रॉक्सी की वैल्यूज़ लेना भी गलत नहीं है। तो इंस्टीट्यूट ने दोनों तरीके से निकाला। अब चार चीज़ें ध्यान देना, पहले तो दो बेसिस, डिविडेंड पे आउट और पीई रेशो, और हर बेसिस में आप दो एंगल से निकालोगे, <clears throat> एक्स वाई जेड का, अ, डेटा लेके, प्रॉक्सी का डेटा लेके। उसमें भी आप दो एंगल से निकालोगे, सिनर्जी के पहले, सिनर्जी के बाद। तकरीबन तकरीबन आठ आंसर निकलेंगे आपके रेंज के लिए, आठ आंसर। मैं बताता हूँ कैसे। <coughs> पहले तो ये दो बेसिस पे दो आंसर हो गए। अब दो में भी आप क्या करोगे, आप डेटा किसका लोगे, डिपेंड करता है कि डेटा किसका लेंगे हम। डेटा आप एक्स वाई जेड यानी एक्वायरर का लोगे या पी क्यू आर बोलता हूँ प्रॉक्सी का लोगे। इसमें भी सेम आपको प्रॉब्लम आएगी कि डेटा किसका लोगे, डेटा आप एक्स वाई जेड का लोगे कि प्रॉक्सी का लोगे। अब आपको चार आंसर दिख रहे हैं, लेकिन इसके बाद में भी एक्स वाई जेड का डेटा लेके प्री सिनर्जी वैल्यू यानी सिनर्जी का बेनिफिट कंसिडर ना करते हुए <clears throat> वैल्यू निकालोगे और पोस्ट सिनर्जी भी निकालोगे, क्योंकि क्वेश्चन दोनों बोल रहे हैं कि आप दोनों चीज़ें निकाल के दो। और ये दोनों चीज़ें सर हम हर ऑप्शन के लिए निकालेंगे, तो ये यहाँ पे भी आएगा, ये यहाँ पे भी आएगा और ये यहाँ पे भी आएगा। तो आपको आठ आंसर दिख रहे हैं क्या? ये है आठ आंसर्स। <clears throat> ऐसे हमें निकालना पड़ेगा सर आठ आंसर। अब आप बताओ कैसे कैलकुलेशन करना है। इंस्टीट्यूट ने ऐसे ही किया है, मैंने बस आपको समझाया यहाँ पे कि कौन से दो बेसिस लेंगे, बेस, हर बेसिस में डेटा किसका लेंगे, और जो भी डेटा लोगे उसमें प्री और पोस्ट सिनर्जी। और प्री और पोस्ट सिनर्जी में सिर्फ एक ही फ़र्क है सर, पोस्ट सिनर्जी में आपका दस परसेंट से आपको रिटर्न और इनकम बढ़ानी है, तो वन पॉइंट वन से आप मल्टीप्लाई कर दो हर जगह पे, बाकी सब कुछ सेम करें। एक एक करके करते हैं। सबसे पहले मैं डिविडेंड ग्रोथ मॉडल ले लेता हूँ। <clears throat> फॉर्मूला क्या होगा डिविडेंड ग्रोथ मॉडल में कि market value is equal to earnings into dividend pay out ratio into one plus growth बराबर divided by cost of equity minus growth. Earnings पे डिविडेंड पे आउट रेशो लगाओगे तो डिविडेंड आ गया डी जीरो, उसमें ग्रोथ ऐड करके cost of equity minus growth ले लेना। अब यहाँ लिखेंगे using X Y Z's data, using proxy data, दो आंसर। फिर यहाँ लिखेंगे प्री सिनर्जी, <clears throat> सिनर्जी के पहले और सिनर्जी के बाद में। चलो कैलकुलेशन करते हैं अब, ध्यान देना <clears throat> क्या क्या चीज़ें उन्होंने बोली है, ऊपर जाना पड़ेगा ना, यहाँ पे देखना पड़ेगा। तो ये दस परसेंट इंक्रीज यहाँ जो लिखा है वो तो सिनर्जी का बेनिफिट है, प्री वाले में इसको छोड़ देंगे। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना, दस करोड़ का है, ठीक है। ग्रोथ रेट सात परसेंट की है। अब जो भी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है उसका अगर एक्स वाई जेड का डेटा लेते हो तो चालीस परसेंट डिविडेंड बटेगा, ध्यान देना। दस करोड़ का प्रॉफिट, चालीस परसेंट का डिविडेंड। लेकिन एक और चीज़ याद रखो, ये जो दस करोड़ है वो जस्ट एंडेड लिखा है, यानी कि जीरो है, इसमें ग्रोथ इंक्लूडेड नहीं है, ग्रोथ ऐड करनी पड़ेगी। Into one plus growth divided by K L M का जो कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकाला था हमने वो यूज़ कर लेंगे ten point nine three, point one zero nine three minus point zero seven. अच्छा, वन प्लस ग्रोथ में ग्रोथ भी तो ऐड कर देते हैं, ये ग्रोथ हो गई। ये समझ में आया कि न्यूमरेटर क्या लिखा मैंने, दस करोड़ का के एल एम का प्रॉफिट जिसका चालीस परसेंट हम डिविडेंड बांटेंगे अब, और सात परसेंट से वो ग्रो होगा, divided by cost of equity minus growth. तो इसका आंसर यहाँ पे लिख लेंगे four point two eight point zero three nine three one zero eight point nine one.
ठीक है। अब यही सेम चीज़ अगर हम प्रॉक्सी के डेटा के साथ करते तो 10 करोड़ पे हमें 50% का डिविडेंड बांटना पड़ता, बाकी सब कुछ सेम रहता। 5.35, 136.13, ये दो आंसर आ गए। अब आपको क्या करना है पता है, ध्यान देना, ये सब कुछ उठा के मैं वापस कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, एक ही डिफरेंस आएगा सिर्फ प्री और पोस्ट सिनर्जी में। पोस्ट सिनर्जी में ये हमारी जो अर्निंग है वो 10% से बढ़ जाएगी, तो अर्निंग को मैंने 1.1 से मल्टीप्लाई कर दिया 11। अब इस पे मैं 40% दे के 1.07 की ग्रोथ ऐड करता हूँ। यहाँ पे भी मैंने 1.1 से मल्टीप्लाई कर दिया क्योंकि सिनर्जी का बेनिफिट अब इंक्लूड करना है तो 10% से अर्निंग बढ़ानी पड़ेगी और फिर डिविडेंड बांटो 50% का इंटू 1.07। अब देखो फिगर्स क्या आती है, 4.708, 5.885, लास्ट। 149.75। क्या क्या डिफरेंस था मैं आपको समझा देता हूँ। <clears throat> यहाँ पे ये 40% इम्पॉर्टेंट है, छोटा कर लेते हैं। हम्म, यहाँ पे ये 40% इम्पॉर्टेंट था, यहाँ ये 50% इम्पॉर्टेंट था, जो डिफरेंस था, ठीक है। और यहाँ पे ये 1.1 इम्पॉर्टेंट है, थोड़ा सा बड़ा, ये 1.1 और ये 1.1, बस सिनर्जी और पोस्ट सिनर्जी में सिर्फ यही फ़र्क है। एक पोस्ट सिनर्जी में आप देखोगे 1.1 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यानी सिनर्जी बेनिफिट इंक्लूड कर रहे हैं। बाकी एक्स वाई जेड से प्रॉक्सी में जाओगे तो डिविडेंड पे आउट रेशियो का ही डिफरेंस है, अदरवाइज और कोई डिफरेंस नहीं है। तो ये चार वैल्यूज़ हमारी आ गई, ये सिर्फ चार वैल्यूज़ आई है डिविडेंड ग्रोथ मॉडल पे, ये जो हमने 1 2 3 4 निकाली है। अब बाकी की चार वैल्यूज़ आपको बहुत आसान है, अब तो दिक्कत नहीं है। पी रेशो के बेसिस पे निकालेंगे, that is second point.
पी मल्टीपल अप्रोच बहुत simple. Market value is equal to P ratio into earnings after taxes. ठीक है, सब कुछ सेम। मैं तो कॉपी भी कर लेता हूँ, बस डेटा ही तो हटाना है वहाँ से। अब यहाँ से डेटा हटा देंगे। ठीक है, देखो अब अगर हम <coughs> पी मल्टीपल अप्रोच से वैल्यू निकालना चाहे के एल एम की, तो के एल एम का पी लेना पड़ेगा। के एल एम का लोगे अब क्वेश्चन ये भी सही है बात है सर कि अगर हम एक हम अगर एक्वायर कर रहे हैं तो पी रेशियो हमारा लगना चाहिए दस, के एल एम के हिसाब से देखें तो वो बारह भी ठीक है, तो दोनों ले लो। अर्निंग आफ्टर टैक्सेस है आपकी, अच्छा ये ले लेता हूँ दस इंटू दस, तो ये आ गया सौ करोड़। ये दस नहीं, ये कितना है, प्रॉक्सी का पी है बारह इंटू दस, तो ये आ गया एक सौ बीस करोड़। लेकिन अगर आप सिनर्जी का बेनिफिट इंक्लूड करना चाहते हो तो दस इंटू दस इंटू वन पॉइंट वन करना पड़ेगा, और यहाँ पे बारह इंटू दस इंटू वन पॉइंट वन करना पड़ेगा, क्योंकि दस परसेंट एक्स्ट्रा प्रॉफिट लेना पड़ेगा। तो ये प्रॉफिट का पार्ट था ना सेकंड वाला दस, तो इसमें वन पॉइंट वन, इसमें वन पॉइंट वन, बस कहानी सिंपल। One one zero, one thirty two, तो ये चार आंसर आपके इसके आ गए। ये वाला तो बहुत सिंपल था सर, इसमें सिर्फ डिफरेंशियल पॉइंट एक ही था, यहाँ दस लिया हमने पी रेशो, यहाँ बारह लिया, यहाँ वन पॉइंट वन और वन पॉइंट वन एडजस्ट करा, बस ये चेंजेस है। अब आपका रेंज निकालना है आपको, तो रेंज कैसे निकालोगे आप? इन सब के बेसिस पे रेंज निकाल सकते हो, ध्यान देना। रेंज ऑफ वैल्यूएशन में हमेशा लोअर लिमिट और अपर लिमिट होती है, ये चीज़ याद रखो।
तो प्री सिनर्जी वैल्यूएशन जो आपने करा उसमें सबसे कम और सबसे ज़्यादा वाली वैल्यू ले लो, और पोस्ट सिनर्जी वैल्यूएशन जो आपने करा उसमें सबसे कम और सबसे ज़्यादा वैल्यू वाली फिगर्स ले लो। ध्यान देना, प्री सिनर्जी यानी दोनों केस में ये ऊपर के दो आंसर 108.91 और 136.13 और यहाँ पे 100 एंड 120। तो अगर आप ध्यान दोगे लोअर लिमिट इन चार में बता रहा हूँ, 1 2 3 4, इसमें ये प्री सिनर्जी होगी दोनों केस में। इसमें लोअर लिमिट कौन सी है? 100 की, और हाईएस्ट लिमिट कौन सी है? 136.13 की। तो आप यहाँ पे लोअर लिमिट 100 लिख लोगे, ये लिख लोगे 136.13, <clears throat> क्योंकि बाकी सारी फिगर्स चारों में से इन्हीं के बीच में आ रही है। ठीक है, तो हमने अब ये मिटा दिया। अब हम पोस्ट सिनर्जी में क्या देखते हैं? पोस्ट सिनर्जी में आपको ये चार फिगर्स देखनी है सिनर्जी के बाद की। इसमें सबसे कम वाली फिगर है 110 और सबसे ज़्यादा है 149.75। तो हो गया आंसर। ये है आपका रेंज ऑफ वैल्यूएशन कि सिनर्जी के पहले देखना है तो 100 और 136 की वैल्यूएशन बनती है, सिनर्जी के साथ देखना है तो 110 और 149.75 का वैल्यूएशन बनता है। एग्जैक्ट 10% ज़्यादा है वो प्री वाले से। मतलब आप प्री वाली वैल्यू निकाल के सिर्फ 10% भी ऐड कर दो तो आपकी कहानी बन जाएगी, इतना सब कुछ करना ही नहीं पड़ेगा। आया क्या समझ में ये सब चीज़ें क्या निकली? 8 फिगर्स निकाली हमने, 8 अलग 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 अलग। ठीक है सर, इंस्टीट्यूट का आंसर देख लेते हैं अब। ये 10.93 तो समझ में आया ही। <clears throat> Institute के 8 आंसर देख लो, 1 2 3 4 5 6 7 8। ठीक है, मैच कर ले। मैंने मार्किंग तो करी है बट फिर भी अब मैच कर लेते हैं। थोड़ा मैंने इधर उधर इधर उधर लिखा है, तो जहाँ हमारा 108.91 आ रहा है उनका 108.91 इधर है, उसके बाद 136.13, उसके बाद नीचे 119.79 हमारा 80 है, और ये 149.75 भी मैच कर गया। उसके बाद पी रेशियो इन्होंने पहले सॉल्व कर लिया था तो ये यहाँ दिखेगा 100 करोड़, 120, 110 और 132। ठीक है, रेंज ऑफ वैल्यूएशन भी सेम रेंज आनी चाहिए ना, सेम ही आ रही है ना। ये देखो 100 एंड 136 और 110 और 149.75। ये पूरी की पूरी कहानी थी क्वेश्चन नंबर 54 की। सर अब आएँगे क्वेश्चन नंबर 55 पे, ध्यान देंगे। 55 56 एग्जैक्ट सेम है, फिगर्स चेंज है सिर्फ। 55 हम करेंगे, 56 होमवर्क देंगे और 57 हम करेंगे।
Equity of K G F limited, K G F limited को के जी एफ एल बोला है उन्होंने। इक्विटी है उसमें 410 करोड़ की, 410 करोड़, 170 करोड़ का डेट है, ठीक है। तो इससे हमको टोटल कैपिटल के बारे में पता चल जाएगा। 580 equity debt 410 170 total 580 crore. Printer division जो है, printer division segments value is attributable to 74% which has an asset beta of 1.45. Balance value is applied on spares and consumable division. Balance कितना है? 26%, which has an asset beta of 1.20. KGFL का debt beta है 0.24. बस इतनी डिटेल दी है आपको। असेट बीटा, इक्विटी बीटा। अब मैं आपको लेके चलता हूँ हमारे वही वाले कॉन्सेप्ट में <clears throat> जहाँ पे हम Geared Ungeared की बातें सीखते थे, ठीक है। अब अगर आपको ध्यान होगा यहाँ पे हमने लिया था ये रहा Geared कंपनी में, क्योंकि डेट है ना इस कंपनी में, Ungeared अगर डेट नहीं होता तो मैं बोलता असेट बीटा और इक्विटी बीटा सेम है, लेकिन इस कंपनी में डेट है तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा, asset beta is equal to equity beta, ध्यान देना, asset beta is equal to equity beta, weight of equity beta और डेट का बीटा और वेट ऑफ डेट, ठीक है। क्वेश्चन में आपको असेट बीटा दिया है लेकिन दो दिया हुआ है, 74% का एक है, 26 का एक है, तो आप वेटेड एवरेज निकाल के एक में कन्वर्ट कर सकते हो। आपको वेट ऑफ इक्विटी पता है, डेट बीटा पता है, वेट ऑफ डेट पता है, निकालने बोला है बीटा ऑफ इक्विटी, ये निकाल सकते हैं, आसानी से निकाल सकते हैं सर। तो चलो कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो हम निकालेंगे वो है वेटेड एवरेज असेट बीटा, क्योंकि दो असेट बीटा दिया हुआ है। सो ध्यान देना, प्रिंटर डिवीजन है एक जिसका 74% है वेट और जिसका बीटा है 1.45। बैलेंस 26% कौन से डिवीजन को दिया है? कंज्यूमेबल्स डिवीजन, और उसका बीटा है 1.20।
इन्होंने जो वर्ड्स यूज़ करे हैं लेटर्स, वो हम लिख लेते हैं, बेटर रहेगा। बी एस सी और कौन सा बीटा बोला उन्होंने, बीटा पी बोला है, प्रिंटर के लिए बीटा पी यूज़ करा है, ध्यान देना आप। तो मैं वेट ऑफ पी यानी printer division into beta of P, asset beta of P is printer division, और कंज्यूमेबल स्पेयर के लिए इस, इन्होंने weight of S C into beta of S C, ठीक है, B S C B P, B बोले तो बीटा, तो आपका एक आंसर आ जाएगा यहाँ पे। इसको आप वेटेड एवरेज या पोर्टफोलियो बीटा भी बोल सकते हो, that is 1.385, ठीक है, ये आपका असेट बीटा हो गया पूरे कंपनी का, ठीक है। अब देखो आगे, अब क्वेश्चन बोलता है आपको क्या निकालने, हमने तो ये पढ़ा ही नहीं सर, क्वेश्चन क्या निकालने बोल रहा है, इक्विटी बीटा निकालने बोल रहा है। निकाल सकते हैं, हमने अभी अभी फॉर्मूला देखा है। तो asset beta, asset total assets में दो तरह के असेट्स आ रहे हैं आपके, इक्विटी और डेट। आप बोलोगे सर ये, ये तो लाइबिलिटी है, ये असेट थोड़ी है। असेट का मतलब वो असेट नहीं हुआ यहाँ पे, असेट का मतलब ओवरऑल उसके अंदर में क्या-क्या इंक्लूडेड है। तो इक्विटी और डेट, वेटेड एवरेज निकालेंगे इसका भी कि beta of equity into weight of equity plus beta of debt into weight of debt. ये हमको पता है 1.385। बीटा ऑफ इक्विटी हमें नहीं पता, लेकिन वेट हमें पता है। वेट इज नथिंग बट 410 करोड़ इन 580 करोड़। सो इक्विटी है 410 crore in total 580 plus beta of debt भी हमें पता है 0.24। डेट का बीटा जनरली हम ज़ीरो मान के चलते हैं। Geared Ungeared में जब मैंने आपको समझाया था तब यह अजम्पशन था कि डेट का बीटा ज़ीरो होता है, इसलिए हमने इतने ही प्रोपोर्शन को आगे बढ़ाया था। चलो multiplied by weight of debt is 170 out of 580। अब आपका ये इक्वेशन बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा। 0.7069 beta of equity plus 0.0703 ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये point zero seven zero three इधर आ जाएगा, तो one point three eight five minus point zero seven zero three divided by point seven zero six nine, तो आपका बीटा ऑफ इक्विटी आ जाएगा one point eight five nine eight या वन पॉइंट एट सिक्स भी बोल लो। इंस्टीट्यूट ने वन पॉइंट एट सिक्स लिखा होगा, हम एट सिक्स कर सकते हैं उसको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इक्विटी का बीटा आ गया आपका। यही तो क्वेश्चन ने निकालने बोला था। क्रॉस चेक कर लेता हूँ, वन पॉइंट थ्री एट फाइव। ठीक है, ये आपका पहला आंसर आ गया। यहाँ तक कोई दिक्कत है? वेटेड एवरेज तो निकालना है sir, weighted average, simple weighted average है सबका। ये एक पार्ट हो गया आपका, ये एक पार्ट हो गया था आपका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट है थोड़ा इंटरेस्टिंग। अब देखो, एसर्टेन करने बोला है वापस से इक्विटी बीटा निकालो। अभी अभी इक्विटी बीटा निकाला, वापस निकालो, लेकिन अब इस बार क्या हो रहा है, इस बार केजीएफ ने डिसाइड किया कि वो अपना डेट इक्विटी का पोजीशन बदल देगा। अभी जो भी पोजीशन था चार सौ दस, एक सौ सत्तर, वो पोजीशन बदल देगा by raising further debt and buying back of equity to have its debt equity ratio at one point nine zero. वो क्या करेगा, डेट इक्विटी रेशियो को बदल देगा और इस तरह से रखेगा कि हर एक रुपए की इक्विटी के लिए एक रुपये नब्बे पैसे का डेट होना चाहिए कंपनी में। हर एक रुपए की इक्विटी के लिए एक रुपये नब्बे पैसे का डेट होना चाहिए। ठीक है सर, तो क्या करेगा, मार्केट में डेट और इशू करके पैसा लेके आ जाएँगे और उस पैसे से इक्विटी शेयर्स हम वापस खरीद लेंगे, तो इक्विटी कम हो जाएगा, डेट आपका बढ़ जाएगा। आप अगर अभी का डेट इक्विटी रेशियो देखोगे तो एक सौ सत्तर डिवाइडेड बाय चार सौ दस, अभी का डेट इक्विटी रेशियो सिर्फ point four one four six is to one है, यानी हर एक रुपए की इक्विटी के लिए फोर्टी पैसा, फोर्टी वन पैसे का डेट है कंपनी में, उसे बढ़ाना है, वन पॉइंट नाइन जीरो करना है। अब ध्यान देना कैसे होगा। पहले तो टोटल वैल्यू निकाल लो, चार सौ दस और एक सौ सत्तर, पाँच सौ अस्सी, ठीक है। डेट इसमें से कितना होना चाहिए, डेट इक्विटी रेशो जो मेंटेन करना है वो है one point nine zero is to one, यानी कि दो रुपये नब्बे पैसे, one point nine zero plus one, दो रुपये नब्बे पैसे में एक रुपये नब्बे पैसे का डेट होना चाहिए। सो डेट रिक्वायर्ड का कैलकुलेशन देखो, पाँच रुपये अस्सी पैसा into one point nine zero divided by two point nine zero, वो एक ऐड हो गया।
सो 380 क्या है, लैक्स है, करोड़ से, करोड़ का डेट कंपनी में होना चाहिए। एग्जिस्टिंग डेट कितना है, लेस। एग्जिस्टिंग डेट कंपनी में 170 का है, इसका मतलब बाकी का क्या हुआ sir, additional debt to be raised, इतना डेट आपको और रेज करना पड़ेगा जो कि 210 करोड़ का है। 210 करोड़ का डेट आप और रेज कर लो और उतने का ही इक्विटी आप बाय बैक कर लो, उतने का ही इक्विटी आप बाय बैक कर लोगे। देयरफॉर इक्विटी बाय बैक 210, क्योंकि डेट इक्विटी रेशियो मेंटेन करना है ना। 580 में से 380 डेट रहना चाहिए, बाकी का पूरा का पूरा आपका इक्विटी, अ, क्या कहते हैं, इक्विटी हो जाएगा। अब क्वेश्चन कुछ और बोल रहा है क्या, पीछे में देखते इधर, ये देखो, अज्यूम करो that the present debt beta is 0.35, यानी जो 170 करोड़ है अपने पास डेट, उसका 0.35 बीटा है ये मानो, और आगे जितना भी डेट आप रेज करोगे यानी कि 210 करोड़, उसका बीटा 0.40 मानो। ठीक है, अब वापस से असेट बीटा निकालना है, ध्यान देना सर। अब आपका, आपकी कंपनी कुछ इस तरह से दिखेगी, इक्विटी डेट 1 डेट 2, ठीक है, तीन चीज़ें, पहले दो ही चीज़ें थी। अब इक्विटी का तो हमें बीटा निकालना है, डेट का बीटा हमको दिया हुआ है क्वेश्चन में कि अभी 0.35 है जो एग्जिस्टिंग है और 0.40 है जो नया आप रेज करोगे। अब आप बताओ कि पूरे कंपनी का असेट बीटा जो है, asset beta will take it as 1.385 जो इनसे निकल चुका था, वो तो सेम सेम रखेंगे 1.385। बस आपको करना क्या है, तीनों का वेट लो और तीनों का आप बीटा से मल्टीप्लाई करो, should be equal to this much, तो आपकी अपने आप ये फिगर निकल जाएगी। देखो वापस से मैं ले रहा हूँ beta of asset is equal to summation of weighted average beta. पहले फॉर्मूला लिख लिया, अब ध्यान देना, weight beta of equity weight of equity plus beta of debt one, debt one लिख देता हूँ, weight of debt one plus beta of debt two weight of debt two.
1.385 ये तो कंफर्म था ही पहले से, ये हमें निकालना है। अब आप बताओ एग्जिस्टिंग इक्विटी कितना है, इक्विटी कितना रहेगा टोटल में? हम्म, यहाँ लिख लेता हूँ, इक्विटी बाय बैक 210 हो गया ना, तो टोटल इक्विटी will be 410 में से 210 तो आपने वापस ले ली, 200 करोड़ की इक्विटी बची हुई रहेगी कंपनी में, ठीक है, 200। आप ऐसा निकाल सकते हो या फिर आप ऐसे भी निकाल सकते हो कि टोटल कंपनी की वैल्यू 580 है, और कर देता हूँ माइनस 380 तो सर हमें डेट ही रखना है कंपनी में, तो 200 कैसे भी निकाल लो। अब ध्यान देना, इक्विटी का वेट है 200 डिवाइडेड बाय 580, सही बोल रहा हूँ मैं कि अब 580 करोड़ में 200 करोड़ का इक्विटी है, प्लस ये हमें पता है पॉइंट थ्री फाइव इंटू एक सौ सत्तर बाय पाँच सौ अस्सी plus point four zero into दो सौ दस बाय पाँच सौ अस्सी, बराबर। ये तीन चीज़ें हैं सर, 200, 170 और 210, ऐसे मिला के 580 अब हो रहा है। अब बस क्या है, इक्वेशन सॉल्व करना है आपको, इतना इजी क्वेश्चन है। इंस्टीट्यूट ने बहुत जिस तरह से लिखा हुआ है वो ऐसा लगता है कि क्या तो डिफिकल्ट क्वेश्चन होगा ये। Point one four four eight equation solve कर ले, मैं फटाफट एक ही बार में आंसर निकाल देता हूँ सारा। अब क्या करेंगे सर, देखो इसको उधर ले जाओ तो माइनस हो जाएगा, इसको भी उधर ले जाओ तो माइनस हो जाएगा, और ये उधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा। एक ही बार में आप कर सकते हो, ध्यान देना। One point three eight five minus point one zero two six minus point one four four eight divided by point three four four eight, तो ये आपका आंसर आ गया 3.299 या 3.3 कर सकते हो आप उसको, 3.299। नया इक्विटी बीटा। तो आपके दो आंसर इस क्वेश्चन के ये है, बीटा ऑफ इक्विटी 1.86 और इस केस में 3.3 बोल सकते हो। इंस्टीट्यूट का आंसर देख लेते हैं, 1.86, इससे सहमत है आप। इसके बाद में दूसरा आंसर देख लो, 3.296 आ रहा है, और रेशियोज का फ़र्क है क्योंकि इन्होंने वेट यहाँ पे 3 डेसिमल में लेके राउंड ऑफ किया हुआ है, हमारा 3.299 आ रहा है, तो दैट इज़ मोर अप्रोप्रिएट। ठीक है, तो दोनों आंसर आपके हो गए। अब तीसरा वाला पार्ट थोड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी है, बट एग्जाम में आपको ऐसे ही लिखना है अगर सेम क्वेश्चन आता है तो। क्या है पढ़ लेते हैं। Whether the new equity beta, जो आपका नया इक्विटी बीटा है, यानी कि पहले था 1.86 और अब हो गया 3.3, तो इक्विटी बीटा बढ़ गया, ये समझ में आ रहा है ना आपको? ठीक है, तो क्या नया इक्विटी बीटा जस्टिफाई करता है increase in the value of equity on account of the leverage? क्या नया इक्विटी बीटा ये प्रूव करता है कि इक्विटी की वैल्यू इंक्रीज हुई है हमारी लिवरेज की वजह से? अब इक्विटी की वैल्यू इंक्रीज होना यानी आप बोलोगे सर पहले तो 410 था इक्विटी, अगर हम देखें 410 था, अब वो 200 हो गया, तो इंक्रीज कहाँ हो रही है वैल्यू? इंक्रीज नहीं हो रही, इक्विटी की वैल्यू तो गिर रही है। एक्चुअल में देखा जाए ना तो इक्विटी का अमाउंट गिरा है, वैल्यू नहीं गिरी, और वैल्यू कितनी है ये नहीं पता चल रही क्वेश्चन से, इंक्रीज हुई है ये नहीं पता चल रही क्वेश्चन से। सो 100% ये बोल पाना गलत हो जाएगा कि इंक्रीज होती है इक्विटी की वैल्यू, क्योंकि जब आप डेट और रेज करते हो कंपनी में तो बीटा बढ़ता है, रिस्क बढ़ता है। रिस्क बढ़ने से क्या होता है, इक्विटी की जो शेयर प्राइस है, मार्केट प्राइस है, या स्टॉक एक्सचेंज पे अगर वो लिस्टेड है तो ये प्राइसेस और ज़्यादा वॉलेटाइल हो जाती है, बहुत ज़्यादा मूवमेंट्स आने लगती है। तो ज़्यादा मूवमेंट्स का मतलब है बढ़ भी सकती है और गिर भी सकती है। आप एक चीज़ समझो तो सही, अगर 1.86 से 3.3 बीटा हो गया, रिस्क बढ़ा, तो हम ये बोलते हैं ना higher the risk higher the return. Return high कब मिलेगा? जब वैल्यू इंक्रीज होगी। बट वो सिर्फ एक साइड है, हायर द रिस्क का मतलब लॉस भी हायर हो सकता है, तो वैल्यू गिर भी सकती है। इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि वो स्टेटमेंट थोड़ा सा आपका कॉन्ट्राडिक्टरी है। क्वेश्चन में आंसर क्या लिखा है देखो, आंसर में क्लियर लिखा है कि हाँ सर, जो वैल्यू इंक्रीज हुई है ये जस्टिफाई करता है increase as it leads to increase in the value of equity. Leverage की वजह से या बीटा की वजह से इक्विटी की वैल्यू बढ़ी है, ये आंसर है। जबकि ये आप प्रूव नहीं कर सकते कि वैल्यू बढ़ी है। पहली बात तो आप 410 को 200 से कंपेयर करना भूल छोड़ देना। आप बोलोगे गिर रही है तो डिक्रीज लिख लेता हूँ, नहीं, डिक्रीज भी गलत है लिखना, इंक्रीज भी गलत है लिखना, दोनों तरीके से लिखो, इंक्रीज डिक्रीज तो सही रहेगा, क्योंकि रिस्क बढ़ने से रिटर्न तो बढ़ता है लेकिन चांसेस ऑफ लॉस भी बढ़ जाते हैं ना, लॉस भी तो बढ़ेगा। तो रिस्क का मतलब ही हो गया कि दोनों साइड में आपको प्रॉफिट या लॉस दोनों हो सकता है, तो सिर्फ इंक्रीज बोलना गलत हो जाएगा। बट नेवरदलेस मैंने आपको समझा दिया, आपने एग्जाम में अगर ऐसा आता है तो लिखना ज़रूर, ऐसा ही। मार्क्स भी तो ज़रूरी है ना सर, एग्जैक्ट सेम है सर, आप सॉल्व कर सकते हो। पूरे क्वेश्चन में हमने वेटेड एवरेज बीटा ही इस्तेमाल किया है। आप समराइज में एक बार करता हूँ, ध्यान देना। पहले आपके पोर्टफोलियो में सिर्फ दो चीज़ें थी, ध्यान देना, पहले आपके पोर्टफोलियो में सिर्फ इक्विटी और डेट था, ठीक है। तो आपने असेट बीटा कैसे निकाला, दोनों का वेटेड एवरेज करके आपने वेट लिया, बीटा लिया, मल्टीप्लाई किया और वेटेड एवरेज कर लिया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आपने अलग तरह का डेट और रेस किया। तो अब आपके क्वेश्चन में इक्विटी, डेट वन और डेट टू है, करना वापस वही है। आपको निकालने, हाँ दोनों बार में ये बोला गया था कि ये निकाल के बताओ, ये निकाल के बताओ, बाकी सब कुछ आपको दिया हुआ था, आपको ये, ये और ये दिया हुआ था, इससे ये निकल गया था, इसी को आपने यहाँ पे लगा लिया, फिर ये, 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 ये और ये सब दिया हुआ था, सिर्फ रेड वाला पार्ट आपको नहीं दिया हुआ था, निकाल लिया। बहुत आसान क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 56 भी ऐसे ही है सर। 56 पे, 57 और लास्ट क्वेश्चन पे ध्यान देंगे फिलहाल के लिए, और उसके बाद हम Mergers खत्म करके स्टार्टअप फाइनेंस शुरू करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, जल्द से जल्द। सर 57 पे ध्यान देंगे। देखो काफ़ी आसान क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, और लॉजिकली देखा जाए तो ऐसे क्वेश्चंस आपको ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं सीए इंटर फाइनेंशियल मैनेजमेंट में, कैपिटल स्ट्रक्चर डिसीजंस में। अगर आपने थोड़ा बहुत भी वो पढ़ा है तो आपको याद आ जाएगा, नहीं पढ़ा होगा वहाँ पे कुछ भी तो ज़रूरी, मतलब आप टेंशन मत लेना, बट क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसा है जहाँ आप, आप, आप क्वेश्चन का आंसर देख के आसानी से समझ जाओगे कि कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। Following information is available of Messrs T S limited. आपको सबसे पहले profit before interest and tax दिया हुआ है 5 करोड़ का। अभी एक्चुअली यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक है, वहाँ पे आप 5 करोड़ लिख लेना, इसके ऊपर में ना यहाँ पे 5 करोड़ लिख लेना कंपाइलर में, ठीक है। हम एक काम करते हैं, करोड़ ऐसा। आगे इंटरेस्ट माइनस किया है हमने डेट पे 1 करोड़, 1 करोड़ इंटरेस्ट है वो भी 10% का। अगर 1 करोड़ 10% है तो टोटल डेट कितना हो गया, one by point one zero, यानी कि 10 करोड़ का, ठीक है। उसके बाद 5 में से एक गया, 4 करोड़ का हमारा प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ रहा है। टैक्स 25% माइनस कर दिया तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आया। Number of outstanding shares of rupees 10 each, ध्यान देना उस लाइन पे, 10 रुपए के 40 लाख शेयर्स है, तो टोटल मिला के कितने लैक्स का कैपिटल हो गया, 400 लाख का। और करोड़ में अगर पता करना है, क्योंकि सब कुछ करोड़ में है, तो 400 लाख को आप बोलते हो 400 लैक्स को आप 4 करोड़ भी बोल सकते हो, ठीक है, ठीक है। अब आगे देखो, आपका अर्निंग पर शेयर आता है सेवन रुपीज़ फिफ्टी पैसा। कैसे कैलकुलेट हुआ? तीन करोड़ का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स और पॉइंट फोर करोड़ के नंबर ऑफ शेयर। तीन करोड़ का profit after tax, point four crore के number of shares, point four crore, चालीस लाख या पॉइंट फोर। तो ईपीएस आ गया seven point five, P ratio है दस गुना, तो मार्केट प्राइस आ गई सेवेंटी फाइव। ठीक है, अब टीएस लिमिटेड के पास में कुछ अनडिस्ट्रीब्यूटेड रिजर्व्स भी रखे हुए हैं आठ करोड़ के। कितने सर? आठ करोड़ के रिजर्व्स है, तो शेयर कैपिटल में वो ऐड हो जाएंगे आठ करोड़। तो टोटल शेयर इक्विटी वालों का पैसा कितना? बारह करोड़, और डेट वालों का कितना? दस करोड़। कंपनी में कैपिटल कितना हो गया? ट्वेंटी टू करोड़। ध्यान देना और एक चीज, डेट टू कैपिटल रेशियो अगर मैं निकालूं, डेट टू इक्विटी नहीं पूछ रहा हूं, डेट टू कैपिटल रेशियो अगर मैं निकालूं तो वो दस करोड़ डिवाइडेड बाय बाईस करोड़, दस crore divided by twenty two crore, that is around forty five point four five percent आ रहा है। और बाकी का बचा कुचा इक्विटी का रेशियो है, इक्विटी टू कैपिटल fifty four point five five. ठीक है, आगे। हम्म, The company requires three crore rupees for the purpose of expansion which is expected to earn the same rate of return on capital employed. Underline करो, कैपिटल कितना डाला है कंपनी में? इक्विटी और डेट मिला के ट्वेंटी टू करोड़ का कैपिटल है कंपनी में। जो अभी में हम रिटर्न कमा रहे हैं कैपिटल पे, उतना ही रिटर्न इस तीन करोड़ के एक्स्ट्रा एक्सपांशन पे लगने वाले हैं। हमें तीन करोड़ रुपए की और ज़रूरत है, twenty two plus three twenty five crore हो जाएगा। ठीक है, हाउएवर अगर debt to capital employed, debt to equity नहीं बोल रहे वो, वो बोल रहे debt to capital ratio thirty five percent से ऊपर जाता है तो आपका पी रेशियो गिर के आठ टाइम्स हो जाएगा। अभी कितना है? दस, वो एट टाइम्स हो जाएगा। और cost of additional debt, additional कितना रेज करना चाहते हो आप? तीन करोड़, उस पर आपको फोर्टीन परसेंट का इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अगर आप ध्यान दोगे तो दस करोड़ के डेट पे आप ऑलरेडी दस परसेंट दे रहे हो, लेकिन ये जो तीन करोड़ और रेज करना चाहते हो उस पर फोर्टीन परसेंट देना पड़ेगा अगर आपने डेट से ये तीन करोड़ रेज किया तो। आपको ये डेटा दिया हुआ है और आपको बोला है कि कंपनी कौन सा ऑप्शन चूज करेगी और क्यों करेगी। बहुत सिंपल है। पहला ऑप्शन कि सारा का सारा पैसा डेट से रेज करो। दूसरा ऑप्शन कि आप ये सारा का सारा पैसा इक्विटी से रेज करो और नंबर ऑफ इक्विटी आप ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के हिसाब से बांट दो। अगर आप देखोगे तो तीन करोड़ डिवाइडेड बाय twenty five, point one two crore या बारह लाख शेयर्स आपको और इशू करने पड़ेंगे अगर आप इक्विटी से तीन करोड़ लाना चाहते हैं तो। बहुत simple question, question number fifty seven.
ऑप्शन देखो क्या है आपके पास में। बहुत सिंपल सा बात है कि हमें चाहिए फंडिंग, फंड्स चाहिए, हमें चाहिए तीन करोड़ के फंड्स, और हमारे पास में ना दो ऑप्शन है उस फंड्स को लाने के लिए। या तो हम इक्विटी से, पहला ऑप्शन जो है वो है डेट से लाएँ, या तो हम इक्विटी से लाएँ। ध्यान देना, अगर आप डेट से लाते हो तो क्या होगा, आपके कंपनी में इक्विटी ऑलरेडी कितनी है सर, बारह करोड़। डेट ओल्ड वाला कितना है सर, दस करोड़, और नया वाला डेट कितना हो जाएगा, तीन करोड़। इस तरह से ट्वेंटी फाइव करोड़ हो जाएगा आपका पूरा कैपिटल। लेकिन अगर आप इक्विटी से रेस करते हो तो इक्विटी हो जाएगी पंद्रह करोड़ और डेट हो जाएगा दस करोड़। इस तरह से टोटल हो जाएगा ट्वेंटी फाइव करोड़। आया समझ में आपको कि क्या होने वाला है? हाँ, हालाँकि अगर आप देखोगे डेट टू कैपिटल रेशो तो वो होगा तेरह करोड़ डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव अब, तो वो तकरीबन फिफ्टी टू परसेंट तक जा रहा है, which is higher than thirty five percent mention by the question. इसका मतलब जो भी हम एक्स्ट्रा डेट लेके आ रहे हैं उस पर फोर्टीन परसेंट का इंटरेस्ट देना पड़ेगा हमें, इस पे दस परसेंट का इंटरेस्ट देना पड़ रहा है। आप सारी कहानी निकाल लो और पता करो कि मार्केट प्राइस किसके बेसिस पे sir, ultimately market value matter करती है, किस केस में ज़्यादा होती है। जिस भी पर्टिकुलर ऑप्शन में मार्केट प्राइस ज़्यादा रह रही है that option is preferable. तो सबसे पहली चीज़ जो हम निकालेंगे, first capital return on capital employed. Capital employed में क्या आ रहा है ध्यान देना, इक्विटी या फिर आप बोलो equity share holders fund plus debt. Capital employed बोला उसने, कहीं पे भी इक्विटी नहीं बोला या शेयर होल्डर नहीं बोला। जितना भी पैसा कंपनी में लगा है वो है शेयर होल्डर्स का और डेट का। और अगर डिनोमिनेटर में दोनों है तो न्यूमरेटर में भी दोनों की अर्निंग होनी चाहिए। That is called as profit before interest and tax. After tax मत लो, बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स। आप पाँच करोड़ डिवाइडेड बाय ट्वेंटी टू करोड़, आपको फाइनल आंसर मिल जाएगा, that's twenty two point seven three percent. आप अभी जो कमा रहे हो ना कैपिटल एम्प्लॉयड पे, that is twenty two point seven three percent, और इतना ही बाद में भी कमाने वाले हो। यहाँ इसका मतलब हो जाता है कि revised EBIT will be total capital multiplied by ROCE. कितना कैपिटल इन्वेस्टेड है, हम एक के नीचे एक लिख लेते हैं, अच्छा रहेगा।
टोटल कैपिटल कंपनी में 22 प्लस थ्री का हो जाएगा बाद में, और उस पर हम 22.73% कमाएँगे। ध्यान देना, profit before interest and tax ऐसा प्रॉफिट है जिसमें से शेयर होल्डर को और डेट को दोनों को पैसा मिलता है। तो डिनोमिनेटर में अगर कैपिटल दोनों का है तो न्यूमरेटर में भी रिटर्न प्रॉफिट दोनों का होना चाहिए। यहाँ पे भी हमने ये लिया कि चलो अब रिवाइज्ड ईबीआईटी निकाल लेते हैं, कैपिटल बढ़ गया ना 3 करोड़ से तो अर्निंग भी तो बढ़ेगी। क्वेश्चन क्लियरली बोल रहा है कि जितना भी आप एडिशनल फंड रेज करोगे उस पर कितना कमाओगे, जितना अभी आप कमा रहे हो, that is 22.73%। तो रिवाइज्ड ईबीआईटी आपका आ जाएगा 5.6825 करोड़। ये आपका रिवाइज्ड ईबीआईटी आ गया। अब ध्यान देना, अब हम निकालते हैं कि दोनों ऑप्शन में से कौन सा बेहतर है। Evaluation of both the option, तो ऑप्शन 1 ऑप्शन 2 दोनों में ईबीआईटी लिख लेते हैं। ऑप्शन क्या था वो भी लिख लेते हैं, सही रहेगा। आप डेट रेस करोगे 3 करोड़ का, यहाँ पे आप इक्विटी रेस करोगे 3 करोड़ की, ठीक है। ईबीआईटी दोनों केस में सेम रहेगा, 5.6825, 5.6825। इसमें से हम इंटरेस्ट माइनस करेंगे, old debt interest on new debt, क्योंकि नया डेट भी आया और अलग-अलग रेशियो है। ओल्ड डेट पे 1 करोड़ का इंटरेस्ट लग रहा था और नए डेट पे 3 करोड़ पे 14% के हिसाब से लगेगा, that is 0.42। अब उधर देखो 5.685, इस पे तो 1 करोड़ का लगेगा। यहाँ पे दूसरे ऑप्शन में तो आप सिर्फ इक्विटी ही रेज कर रहे हो, कोई डेट तो है ही नहीं पुराने डेट के अलावा, ठीक है। तो वो 1 करोड़ ही रहेगा, यहाँ पे कुछ नहीं रहेगा। मैं 1.00 लिख देता हूँ, ठीक है। तो अब क्या आ जाएगा, हमारा ईबीटी आ जाएगा, दैट्स 4.2625 एंड 4.6825। अब आप टैक्स माइनस कर दो। अब तो सेम प्रोसेस चलानी है जो यहाँ दी थी। टैक्स था 25%, 1.0656, 3.1969, One point one seven zero six, three point five one one nine, ठीक है। ये आ गया earning after tax. Number of shares, ध्यान देना, पहले पॉइंट फोर ज़ीरो करोड़ के शेयर थे, सब कुछ करोड़ में चल रहा है, यहाँ पे भी करोड़ में लिखो, और अब पॉइंट फाइव टू करोड़ के शेयर्स हो जाएँगे आपके पास में, क्योंकि बारह लाख शेयर और इशू करे हैं दूसरे ऑप्शन में। तो यहाँ पे आपका ईपीएस आ जाएगा seven point nine nine, six point seven five. P ratio question clearly बोल रहा है कि अगर आपका डेट टू कैपिटल रेशियो, ध्यान देना, डेट टू कैपिटल रेशियो 35% से ऊपर जाता है तो फिर आपका पी रेशियो गिर के आठ हो जाएगा। अब हमें दोनों में डिसाइड करना पड़ेगा कि डेट टू कैपिटल रेशियो हमारा कितना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे डेट टू कैपिटल रेशियो लिख लेते हैं। इस केस में हमारे पास में 25 करोड़ का टोटल कैपिटल है और 13 करोड़ का डेट है, तो रेशियो हो गया 52%, जो कि 35% से ज़्यादा है, इसलिए पी रेशियो गिर के हो जाएगा 8। और इस केस में हमारे पास में 10 करोड़ का कैपिटल है, 25 करोड़, 10 करोड़ का डेट है, 25 करोड़ का टोटल कैपिटल है, तो 10 बाई ट्वेंटी फाइव। इस केस में भी 40% हमारा डेट टू इक्विटी रेशियो है, जो कि 35 से ज़्यादा है, तो यहाँ पे भी पी रेशियो हो जाएगा 8। दोनों में पी रेशियो 8 हो जाएगा एग्जैक्टली, क्योंकि दोनों में रेशियो ज़्यादा है। अब एक्चुअल में देखा जाए तो ये आपने ऊपर लिखना चाहिए था, मैं इस चीज़ को थोड़ा एक स्टेप नीचे कर देता हूँ और इस चीज़ को हम ऊपर सरका लेते हैं, तो एटलीस्ट हर ऑप्शन में डेट टू कैपिटल रेशियो निकल गया, तो पी रेशियो नीचे ले लिया। और अब देखो मार्केट प्राइस 63.92, 54। आप डिसाइड करो कौन सा ऑप्शन बेस्ट है। सर देखो, जिस किसी में भी हम हमारे इक्विटी शेयर होल्डर को ज़्यादा रिटर्न दे पा रहे हैं, दैट ऑप्शन इज़ बेस्ट, क्योंकि हमको तो 3 करोड़ चाहिए, कहीं से भी लेके आओ एक्सपांशन के लिए, 3 करोड़ तो हमें मिल ही जाने, तो पहला ऑप्शन चूज़ करो जिसमें मार्केट प्राइस भी ज़्यादा हो रही है। So <clears throat> company should raise entire capital of 3 crores through debt as it helps in Highest market price या फिर as it results in higher market price, क्योंकि मार्केट प्राइस ज़्यादा है इसलिए हमने वो ऑप्शन चूज़ किया। क्या दिक्कत है बताओ, क्या ऑप्शन में कितनी डिफिकल्टी है? आपने रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड निकाला, आपने रिवाइज्ड EBIT निकाल लिया कि चलो यार 3 करोड़ और कैपिटल लाया तो अर्निंग भी बढ़ेगी हमारी, एक्सपांशन किस लिए कर रहे हैं? 3 करोड़ का फालतू में पैसा डाल के बैठना चाहते हो क्या? 3 करोड़ रुपए से कुछ अर्निंग भी बढ़ेगी तो बढ़ाया अर्निंग। फिर हमने डेट टू कैपिटल रेशियो निकाला तो दोनों 35% से ऊपर आ रहे थे, तो दोनों में हमने पी रेशियो 8 लगा दिया। अब हो सकता है इंस्टीट्यूट से कुछ गलती हुई होगी, एक में 8 एक में 9 लगाना चाहिए था, ऐसा कुछ उनका प्लानिंग होगा, अगली बार आ सकता है ऐसा, तो दोनों में निकालो। इसी के साथ सर हमारा क्वेश्चन खत्म हुआ। हम क्रॉस चेक कर लेते हैं हमारे आंसर्स को, 63.92 और 54 आ रहा है कि नहीं। 63.92 और 54 आ रहा है और ये हमारा क्वेश्चन खत्म। Option 1 is preferred, debt के थ्रू रेज करना चाहिए। इसी के साथ मर्जर्स एंड एक्विजिशन भी आपका चैप्टर खत्म हुआ सर। स्टार्टअप फाइनेंस के 2 क्वेश्चन है, मैं ब्रेक ही लूँगा और ब्रेक के बाद तुरंत ही नेक्स्ट लेक्चर में ये दोनों क्वेश्चन आपसे करवाऊँगा। ज़्यादा कोई बड़ी बात तो इसमें दिख नहीं रही है, ठीक है। So bye bye for now, please enjoy studying. थोड़ा सा ही टाइम है, उसके बाद ये सब चीज़ें पढ़नी भी नहीं है आपको। स्टार्टअप फाइनेंस के 2 क्वेश्चन देखते हैं, उसके बाद में कुछ बातें करेंगे सर। और थेरी भी बाकी है अभी, थेरी तो फटाफट फटाफट हो जाएगी। थेरी कैसे पढ़ना है मैं स्टार्टिंग में आपको कुछ ऐसा बताऊंगा जिसमें आपको पता चलेगा अरे सर तो थेरी पढ़ा ही नहीं रहे। सर थेरी पढ़ाएंगे, लेकिन इसका जो तरीका होता है थेरी पढ़ने का, उसमें आप पे ज़्यादा डिपेंड करती है चीज़ें, ना कि मुझ पे। मैं कितना भी यहाँ पे बोल लूँ, जो मेरी स्पीड है बोलने की वो तुरंत तुरंत दिमाग में नहीं जाएगी, और दिमाग में जाने के बाद में भी आपको उतना समझ नहीं आता। कहीं से भी हो लो, मतलब थेरी या कुछ भी पढ़ने का एक वही लॉजिक होता है। आप कोई भी 2-4 पन्ने पढ़ के देखो किताब के, आपको समझ तो जाएगा उस पॉइंट पे, लेकिन आप 5 दिन बाद याद करोगे तो आपको याद नहीं आएगा। Theory needs revision and unless and until you do the revision of theory, total waste. So revision पे ज़्यादा डिपेंडेंट रहना, मेरी क्लास पे नहीं सर। क्लास से मैं आपको एक बेसिक आइडिया ज़रूर दे दूंगा। मार्किंग हम बहुत ज़्यादा करने वाले हैं थेरी में, ठीक है। पहले 2 क्वेश्चन कर लेते हैं स्टार्टअप फाइनेंस के, फिर थेरी जब शुरू करेंगे तब देखेंगे। Bye bye.